दोस्तों, इस तरह के question को कैसे सोल्व करें? How many three digit numbers are divisible by seven, divisible by eight, divisible by nine, three, four, five, जो भी आपको दे दे, लेकिन तरीका सब में एक ही है। तो वो तरीका भी मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि इस video को पूरा देख लेना। देखिए, हम बात करते हैं सर्वप्रथम थ्री डिजिट नंबर्स क्या होते हैं। तो ऐसे नंबर जिनमें आपकी एक, दो, तीन डिजिट से मिलके बने हुए होते हैं, थ्री डिजिट नंबर कहलाते हैं। देखिए यहाँ पे यदि नाइन्टी नाइन की बात करूँ तो ये आपका दो डिजिट नंबर है, एक आगे बढ़ते हैं सौ पर जाते हैं तो तीन डिजिट का हो जाता है। यानी आपके थ्री डिजिट नंबर की शुरुआत कहाँ से होती है? सौ से होती है, और ये कहाँ तक चलते हैं? नाइन्टी नाइन तक चलते हैं। ठीक है, इसमें आपको याद रखने की ज़रूरत है नहीं है। ठीक है, समझ आ गया। अब देखिए आपको यहाँ पे किसकी बात की जा रही है? सेवन की बात की जा रही है। तो फर्स्ट कौन सा डिजिट है, कौन सा थ्री डिजिट नंबर है जो कि सेवन से डिवाइड होगा, ये आपको पता लगाना है। तो इसका पता ऐसे लगाया जाता है। देखिए इसमें हम जो फर्स्ट आपका थ्री डिजिट नंबर है इसमें सेवन का डिवाइड करेंगे, एक बार चला गया, उसके बाद देखिए यहाँ पर आपका चार बार चला गया, अट्ठाईस आ गया, रिमाइंडर दो आ गया। रिमाइंडर से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें है मतलब कितनी बार डिवाइड हुआ उससे मतलब है। और हमने किसका डिवाइड किया? सेवन का। इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना आ गया दोस्तों आपका, यहाँ पर 98 आ गया। अब देखिए 98 जो है दो डिजिट नंबर है, हमें कितना चाहिए यहाँ पर? तीन डिजिट नंबर चाहिए। तो देखिए किसकी बात की जा रही है? सेवन की बात की जा रही है। तो अगला, इससे अगला सेवन सेवन से डिविजिबल नंबर कौन सा होगा? इसमें सेवन को ऐड करने पर आएगा। तो ये कितना आएगा दोस्तों यहाँ पर आपका वन जीरो फाइव आएगा, यानी एक सौ पाँच। तो आपका सेवन से डिविजिबल जो नंबर की लिस्ट है, यहाँ पे लिस्ट क्या बनेगी? देखिए फर्स्ट कौन नंबर आ गया आपका एक सौ पाँच आ गया। ठीक है, three three digit number are divisible by seven में फर्स्ट ये आ गया। उसके बाद अगला कैसे आएगा? इसमें देखिए सेवन ऐड करने से आएगा, जिसकी बात की जा रही है उसको आगे ऐड करते जाएंगे। फोर की बात की जाती तो यहाँ पे फोर को ऐड करते, फाइव की की जाती तो फाइव को ऐड करते। समझ गए ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं आपको, होनी भी नहीं चाहिए। तो अगला कौन सा आ गया दोस्तों आपका एक सौ उन्नीस आ गया। अब देखिए यहाँ पर हमें यहीं थोड़ी रुकना है, लास्ट कौन सा उसका भी पता लगाना है। तो देखिए लास्ट थ्री डिजिट नंबर कौन है, ये है, तो इसमें आप सेवन का डिवाइड कर दो। सेवन का डिवाइड क्या एक टाइम चला गया, नौ माइनस सात दो आ गया, नौ यहाँ लाए, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है, और आपका यहाँ पे कितना एक आ गया, इसको यहाँ लाए हैं, कितना आ गया, आ, इसमें दो बार जाएगा, ठीक है, चौदह आ गया, रिमाइंडर पाँच आएगा। रिमाइंडर से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है किससे कितनी बार गया है इससे। इसको हम किससे गुणा करेंगे, सात से गुणा करेंगे। देखिए यहाँ पे चौदह आ गया, सात सौ अट्ठाईस उनतीस, ठीक है, दो के लिए चला गया, ये आपका नौ सौ चौरानवे आ गया। अब देखिए नौ सौ चौरानवे में यदि आप सात ऐड करते हैं तो आपका ये कितना किसमें चला जाएगा, चार डिजिट में चला जाएगा, यानी आपका लास्ट तीन डिजिट नंबर सात से डिवाइड होने वाला यही है, ये आपको पता लग गया। उसके बाद देखिए आपको जब भी यह पता ना हो कि इस एपी में, देखिए आपका एपी बनेगा, एपी क्यों बनेगा, क्योंकि यदि यहाँ पर आप सार्व अंतर देखें, दो क्रमागत पदों के बीच का अंतर देखें, डिफरेंस देखें, वो तो आपका सबके बीच डिफरेंस क्या है, सेवन है, ठीक है, सबके बीच सेवन है, इसका मतलब ये आपका एपी है, ठीक है। और एपी में जब भी हमें यह पता नहीं होता है कि अंतिम पद कौन सा, जैसे अंतिम पद आपको पता लग जाए कि इस एपी में जो कि क्या है, तीन अंकों की आ, तीन अंकों की संख्या जो सात से विभाज्य उनकी एपी बनी हुई है, यानी ठीक है, समझ आ गया। इसमें जैसे आपको पता लग जाए कि ये अंतिम आपका जैसे जो अंतिम संख्या है, यानी जो अंतिम पद है ये पचासवां पद है, इसका मतलब क्या है, यहाँ से यहाँ तक कितने पचास पद है, यानी यहाँ से यहाँ तक आपके कितने सात से विभाज्य होने वाली संख्या है, पचास संख्या है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो लास्ट वाला जिसका हमें पता नहीं होता ना, उसको ए एन लिया जाता है। उसके बाद अगले स्टेप में ए एन का फॉर्मूला लगाया जाता है। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, A plus N minus one D होता है। तो यहाँ पे ए का वैल्यू कितना है दोस्तों आपका एक सौ पाँच है, एन का हमें यहाँ पर पता लगाना है, डी का वैल्यू सात है, और ये लास्ट कितना दे रखा है आपके पास, नौ सौ चौरानवे दे रखा है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर 105 को उस साइड लेकर जाते हैं, तो ये आपका प्लस का है, दूसरी साइड जब लेकर जाते हैं तो माइनस का हो जाता है। और उसके बाद देखिए सात इसके गुणा में है तो सात यहाँ पे डिवाइड में आ जाता है, ठीक है, यहाँ तक कोई समस्या नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए नौ सौ चौरानवे से एक सौ पाँच घटाए, मेरे पास ये आ गया आठ सौ उन्नबे आ गया। आठ सौ उन्नबे में सात का भाग देते हैं, आपका एक सौ सत्ताईस आता है। ये किसके बराबर आया, एन माइनस वन के बराबर। तो एन बराबर कितना आ गया, ये माइनस वन इस साइड आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, यानी एक सौ अट्ठाईस आ गया। तो यहाँ पे सात से डिविजिबल होने वाली आपकी थ्री डिजिट नंबर की संख्या कितनी है, ये आपका वैल्यू निकल गया एक सौ अट्ठाईस है, ठीक है। ये दोस्तों आपका आसान सा question है, आपको ये कैसा लगा कमेंट कर बताएं। अगले video में फिर मिलते हैं।